तो फ्रेंड्स, आज मेरे किचन में बना है matar paneer और ये बिल्कुल हलवाई स्टाइल में मैंने बनाया है एक secret recipe के साथ। तो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिए और इसे स्किप ना करें। तो यहाँ पर देखते हैं, सबसे पहले एक पैन रखा। इस पैन में मैंने पानी ले लिया है और क्योंकि हरी मटर ली है तो इसे थोड़ा सा बॉईल कर लेंगे एक आधा चम्मच नमक के साथ में। एक पैन मैंने और रखा है, इसमें भी पानी गर्म करेंगे। अब यहाँ पर मैंने चार लाल टमाटर लेकर मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, इनको काट लिया है और जो पानी उबलने के लिए रखा था उसमें इसको डाल दिया है। अब देखिए मटर भी बॉईल हो रही हैं और टमाटर भी बॉईल हो रहे हैं, इन्हें हम पानी से बाहर निकाल लेंगे। इसके बाद हम एक पैन रखेंगे। तो पैन में यहाँ पर मैंने थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं। अब जब खड़े मसाले थोड़े तड़क जाएँगे तब हम इसमें जो हमने प्याज लिया, यहाँ पर चार प्याज मैंने ली थी, इसका पेस्ट बनाया है और साथ में मैंने इसके अदरक और लहसुन को भी पीस लिया था। इसको आपको खड़े मसाले के साथ में अच्छी तरह से भून लेना है। जब प्याज इसमें ऑयल छोड़ने लग जाएगा तब हम इसमें ज़ीरा ऐड करेंगे और इसको भी प्याज के साथ ही मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे। इसके बाद इसमें देखिए मैंने दो चम्मच बेसन ऐड किया है। जब matar paneer की रेसिपी में हम बेसन को ऐड करते हैं तो इसमें इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और जो ग्रेवी रहती है उसमें भी थिकनेस आ जाती है। तो देखिए बेसन को हमने प्याज के साथ में अच्छी तरह से भून लिया है। अब जो हमने टमाटर बॉईल किए थे इसको पीस लिया और प्याज के साथ उसे भी अच्छी तरह से भून लिया। इसे लगातार चलाते जाएँगे क्योंकि बेसन इसके साथ में है तो ये पैन में थोड़ा चिपक भी सकता है। तो देखिए ये चीज़ें सारी अच्छी तरह से भुन चुकी हैं। तो फिर अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। इनको भूनते समय आपको ध्यान रखना है कि लगातार चलाते जाना है। अगर सब्ज़ी अच्छी बनानी हो तो थोड़ी सी मेहनत हमें करनी पड़ती है, तो लगातार चलाने की मेहनत करना है हमको। अब यहाँ पर हम मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और साथ में हल्दी पाउडर लिया है और इसको भी हम प्याज और टमाटर के साथ में अच्छी तरह से भून लेंगे। और जब मसाले भुन जाएँगे तब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पानी लिया है जिसमें मैंने टमाटर बॉईल किए थे, वो पानी मैंने इसमें ऐड कर लिया। आप नॉर्मल भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हमने जो बॉईल की हुई मटर थी उसको ऐड किया और इसको हम उतनी ग्रेवी आपको चाहिए है उतनी आप इसे गाढ़ी रख सकते हैं। और साथ में इसमें काश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड कर ली है कलर के लिए।
अब हम इसमें कसूरी मेथी और साथ में हम इसमें गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर लेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसे बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे। जब सब्ज़ी अच्छी तरह से बॉयल होने लगेगी तब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और इसको भी मिक्स कर लेंगे। जब सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँगी तब हम इसमें मिक्स करेंगे पनीर और उसके बाद इसे कवर करके दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। देखिए, कवर हटाने के बाद या ढक्कन हटाने के बाद देखिए हमारी सब्ज़ी बहुत ही टेम्पटिंग दिख रही है और बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बनी है। इसकी ग्रेवी भी काफ़ी थिकनेस है और दिखने में भी बहुत अच्छी है और टेस्ट में भी बहुत अच्छी है।